हेलो स्टुडेंट्स, नमस्कार, आज तपा यारको लागी मैले कस्तो वीडियो ले रागाचु बनने कुरो सायद अंधाजगरी शक्नुबू पिक्चर ला एरे ठापाउन साखिन्च रो टॉपिक लेवनी वनी रखे कुछ अर्थात हमीले मल्टिबल रिग्रेशन एक्वेशन को इसावगरने करम मा अक्षर अ, B1 रा B2 निकालने करम मा क्यालकुलेशन प्राई विद्यार्थी को बिग्री रके कुँँछ, त्यस्वे, एग्जामीनेशन मा केस स्टॉडी को लागी आउने अर्थात लंक उस्यान मा आउने यो multiple regression equation को max लाई, जो खिम मा पार्नेता बन्ने कुर लाई, हमीले मद्य नजर गर दाई, कम से कम answers लाई verify exam मा आफ़ेले गरना शक्यो बने, मा ढुक्का उन शक्यों कि माईले पूर्णार मा max पाएं, बन्ने कुरो अरेक विद्यार चिला बुद्ना को लागी, यो बीटू regression का parameters को व्यालू लाई, easily निकालना शक्षा वन्ने कुरो लाई, हमीले सिखना को लागी, आज याँ यो वीडियो मारपत के कुरा share गर देछूं, अब विचार गरूं, यदी तपायला multiple regression equation दियेको छा वनी, सब बंदा पहिले dependent variable लाई, y मान नुन छ, dependent variable कसरी थाप जुन को मान सोधियेको छा अर्ता जुन variable को व्यालू आमीले निकालनू परनेशा, तो dependent variable होयो, अनि बांकी का दोयोटा variable सर लाई, x1, x2 मान छों, जुन independent variable सर लाई, ती variable सर को मान लाई, हमीले वडा computation table मा प्लोटिंग गर सों, computation table मा प्लोट गरिशा की सम व्यालू ज निका पची, linear equation y is equal to a plus b1 x1 plus b2 x2 गरे रा, निकाली सकी पचाडी, तीन ओटा normal equation शाल गर सों, रा तीन ओटा normal equation मा, हमीले computation table बात, प्राप्त गरिगो सम भ्यालू ज लाई, प्लोट गर दा, हम्रो छुट्टा छुट्टे तीन ओटा भ्यालू ज भाय का normal equations आऊशा, रा त्याँ ब 1 रा b2, यी तीन ओटा regression parameters को मानलाई, easily कसरी निकालना शाकिंचा भन्ने कुरो कलागी, यो कलास अगाडी बढ़ देचा, साथ यो मानाओ, हमीले regression equations को क्याम गर देचा, बने तपाईले directly examination मा, calculator बड़ा भ्यालू निकालने हो बने, यो picture मा, बहजस्तो तरीका को calculator बढ़ scientific calculator ठेरे तरीकाले उपलाब दशा मार्केड मा, रहरेक scientific calculator मा केईने के आधार वला, तर यो जुन calculator को picture देख देनोंच, येस बटा चाएं, हमीले सजीलो तरीकाले, चरीतो तरीकाले, A, B1 रा B2 निकालने बढ़ गोले, माईले SLI टेक दई, आज अग वीडियो लाई 50 is equal to 5A plus 195B1 plus 15B2, यो पहिलो normal equations संख्या मा चाएं, दोसरो होंचायो, तेसे गरी अर्गो मा आयो, उन्ने से 60 is equal to XA 95A plus 85B1 plus 625B2, यो संख्या मा तेसरो छ, ते वर्यला equation 3 वन्यो, तरा दोसरो normal equation होयो, तेस पची अर्गो 147 is equal to 15A plus 625B1 plus 15B2, यो तेसरो normal equations संख्या मा तेसरो वायगोले, चाउथो वायगोले, एला equation 4 बन्यों, अब साथियो, यो normal equations हरूलाई, हमीले दुदी वड़ा elimination rule बड़ा जाऊं, अथ्वा हमीले क्रेमर्स रूल बड़ा जता वड़ा गए पनी AB1 रा B2 को ब्यालो, हमीले निकाले गोजो होंच्यों, त्यों कुरालाई तपायले examination प्रस्तुत गर्ना हुना, पाउन हुना, आफुलेत्ता गर्णूपर्ने का आंता छादेच, मात्रे calculation बिग्रियों की बिग्रियों की बिग्रियों वन्ने चिक गर्ना को लागे मात्रे योगरो, इसलाई अन्य था तपायारली नुभायना, अब साथियो, तपाय 4x2 आउन देच, एस बड़ा किया देखिना गवय भननी, यो जोन वहालू छा, यो भनेको तपाये को लागी, ए हो, यो भनेको b1 हो, र यो भनेको b2 हो, अब, a, b1 र, b2 हमीले एसरी, आउने बालाचा एंसर र, डायरेक्ली, a, b1 र, b2 के एंसर एती, आउसरी, आउसरी, इसको लागी, यो खाल को क्यालकुलेटर बाइले, आफुस अंगा, उपलबद गर्या दिन वला, और यो क्यालकुलेटर मा हमीले, यो रिग्रेसन एक्वेशन को काम लाई अगाडी बड़ावनों को लागी, जाहीले पनी, मोड बनने, बटम तपाये को यहरनो लाई यो क् पाइप रा 252 लाहित ता पाहिले थितनो अला मोड 52 गरे पची regression equations को मोड़ बायांचा खासकरे multiple regression equation को मोड़ बायांचा सिंपल को लागे थिती देरे मेनत गरनों परद नाविले त्यस्वे click mode 52 बने कोच्छा mode 52 थिची सके पची multiple regression को model मा जांचा फेरी multiple regression को इसाब गरी सके जी क्यालकुलेटरला नर्मोड मोड़ बाया आउनु परदा केरी तपाहिले क्या गरनु परदा केरी mode 1 थिचनु अला mode 1 थिची सके पची तपाहिएको calculator फेरी पुरानो बर्जन फर्कीनचा mode 52 ले multiple regression को model मा लांचा mode 1 ले पुरानो बर्जन मा ले राए दिचा अधिले आमी mode 53 थिचे पची योड़ा यो calculator को स्क्रीन मा योड़ा पके पनी एस्तो box बन्छा एस्तो खालको तपाहिएको लागी framework बनायार दिये साथियो यो तरीकाले आमरो dialogue box आई सके पचाड़ी अथवा तई 3 रद 4 लाए हमीले क्रमाई equation 1, equation 2 रद equation 3 को लागी यो 3 उटा rho बनाय दियेको चा डाइलेक box माँ अब तपाहिएले सबंदा पहिले याँ A देख देनुँँँच यो आपेमा A भई आलियो B जो चा यहला हमीले B1 को रूपमा calculation करचू यो C जो चा यहला हमीले B2 गुरूपमा यहला हमीले calculation करच राखे गुँचू और D जो चा यह D बनेको क्योता आमरो लागी constant हो क्योता साथ हो यो constant हो जुनकुरुआ हमीले equations मा होंच तेस्वे क्रमाई सह पहिलो equation 2 जो चा अर्था आमीले सुरुमा देखेको number 1 मा यहांको व्यालो ला plotting करचू यहनुस्त सबंदा पहिलो normal equation अर्थाट equation 2 मा एको coefficient कतीछ 5 तेस्वे आमले यहां 5 करसर तो डिस्प्ले बही रोके कुँँच blink भयको ठामा 5 टाइप करचू 5 थीची पची 15 थीची एका व्यक्राज पचामा देखे इसके रोकर में कसेती दोर 195 थाट 105 थाट duyis भской रोकर दोर annah फेरी इसकल्टु थितनुस तम्हेंको कर्सर अटोमेटिकली दोस्रो लाइन मा ज़री दिन छा अब साथियो हमेले यहां कुन व्यालु हाल नी बंदा दोस्रो एक्वेशन को तम्हेंको डिस्प्ले मा यो डी सुरु मा देखी रखे गोधने याद गरनू होला अब फेरी किया कर चंगां को ब्यालु का देखा 195 195 ला अम psychology का angular गरने केलकुलीटर मान kesalγ्तिब्यां सब्सक्राइर आप व्यालु होलेटव gefाणाना 16% 625 फेरी इस्खल्टु थितने कर्सर सर्च constant व्यालू कर्दीच वन नाइन सिक्स जिरो 1960 एस्फो गरी शाके पसाड़ी तब आहले फेरी इस्खल्टु थितनुस कर्सर अटोमेटिकली थियसरो लाइन मा आई राव पचिदिच तियसरो लाइन मा बसताखेरी सबन्दा पहले एस अंग व्यालू करती छा 15 is equal to 13 is equal to 13 या जान्छा व्यालू 625 टाइप गरनुछ यानिरा फिर is equal to 13 कर्षर माधि चर्च व्यालू करती छा 55 अनि 30 पची गर्ग व्यालू करती जामी संगा constant value 147 ये सरी आमले यो box मा हमिले चाने जुन डिस्प्ले आई रखे क कोन्छा डिस्प्ले माध इसकल्टो गर्दए व्यालू राखे र थिचने काम गरे सके बाची लास्ट माध फिर is equal to 13 वाला इसकल्टो थिची सके बचाड़ी ताप पहलो इसकल्टो फिर्स्ट क्लिक मां एक्षोटी इसकल्ट गरने पितिके तमाई को व्यालू कती आए दिंचा फर्स्ट क्लिक में आए दिंचा व्यालू आए दिंचा व्यालू आए दिंचा क्याल्कुलेट थिद्धे बसनुवाला आए पाइप पाइप थिंचा व्यालू आएप पाइप 7-6.2 यो सेट पट राए आको व्यालू यो जुन कुरो की होता यो 8.983,8708,8708 व्यालू आउख हुश हुआ यह ऐ व्यालू क्ये होता हमरो लागी ए हो सार यह लिए तक यक्ष देखाया यहा नी हम्रों एक्ष्टे सेगेंड क्लिफ इस गल्टु मा वाई को डिस्प्ले आऊँछ तपाईला वाई भनर देला वाई को व्यालू आउने बाला छा 11 कारा एकारा का मुनी एकसे पच्पन्ना गर्यरा इसको व्यालू आउँदेछा 0.0709 जाला आएमले बीवन वन्चों क्याल्कुलेटर दियेको वाई हम्रो लागे बीवन फिरी एक चोटी अर्कु क्लिक गरे पचे क्या वुला हम्रो जेट को व्यालू आउँचा जेट को व्यालू मा माइनस एकसे का सी का मुनी 310 गर्यरा एलायमले क्याल्कुलेटर थीचे पची अथ्वा स्टी बनने बटम थीचे पची तवाई आफ़ेम आयालच स्टी बनने बटम तबाहरामा देखाए दिया आलों कोईले कहें फ्रैक्शन मा आऊटा केरी यहां रहनुस्त यो डिलेट को माथी पटी स्टी बनने बटम हुन्च यो खालगए काल्कुलेटर तवाइ सेंग चा स्टी थीचे बची फ्रैक्शन को कुरला डेसिम्न लोग यालचा फिर कोईले कहें की उन्चा वने बिदार्चियर को जिग्या चा सर मेरो क्यालकुलेटर जदी चानि यहां पावर मा देखाऊं चानि सर माइनस 3 बनर देखाऊं चा अथ माइनस 2 बनर पावर मा देखाऊं अब यह 1.something something something बंदा के रिता यह 1 त तपाईले आफईले प्लस गरना बागो वही नार तिस्तो ठामा तपाईले 0 बन्ठाननो अला अने आफई मा तो 0.something something बाए एंसर आई दिन चा यह तरीकाले तपाईले कुडालाई बिचार गरना शक्ना अब साथियो यह सरी आमिले देकी alla पॉंपाईले 1 तो के फिक सेखने ला स्क्तना है estratे यह सरी प्लस ब्लस लं स्कना बागो यही स्बанаाना था मैंनो फोही नार प्लस भलस मां भलस बीक साथा बने रा को तहित मिची और चारे को को A भायो, Y भनेको B1 भायो, Z भनेको B2 भायो, अनि एसला यह अनुस्ता यही व्यालू आमरों लागे के वता, अगीना हमिले एंसर निकाले से क्या थे हूं, 8.98387, A को भायो, 8.I सा क्याछा, यह भायो, अनि एसला आमरों लेको B2 भायो, अनि उसला, यह अनुस्ता यहां मिले भायो, प्राव्त करना सक्दोरी छो, तो पाइले यह व्याल्यकुलेटर माइडिस्पले गरना अला, जस्ते माइले अब साथियो तो चोर बुद्धी के बंदा हरे नी सब बंदा पईले तपाहिले एला मोईले क्लियर गरीं चोर बुद्धी ले के बंचा बंदा हरे एसला पईला मोले अली क्लियर तो पाहिले क्याल्पुलिशन गर्दा खेरी मानुस एस तो बहले आदा 47 is equal to minus 238 b1 अनि plus 397 b2 अनि अरको तिर 163 is equal to 215 b1 minus 149 b2 दिया गोशा अब यहला है solution गर्दा खेरी तपाहिले कुणी एवड़ाला काटना कोद नुँँछा की b1 ना काटना कोद नुँछा मानू यस्तो आयागो यह काल्पनिक वैलुओ तपाहिले कीद b1 काटनुँछा कीद b2 काटनुछा अब मानों b1 काटना मन लागे बनी यो ठूलो भ्यालुलाई सानो भ्यालुले भाग गर्दा डेशीय मल मात डेफिनेटली आऊनुऊ हो डेशीय마ल मा आया पाची हमलाकै की कन्छों माथी को लाए तवलाले तवलाको लाई माथी ले माथीроп्लाय गर चो यह दो सो गरें पचे, अल्डी प्लस माइनस को बर्जन मासा हमेले साइन शोड़किली परेन स्ब्टाक्शन गरनू परेन यो अल्रडी एडिसेण करता केर्म। उन्चर काटना पाइक हो एल्छा आप भुन म snozz अन्य pension कुलिस्टन गर बीटु को एंसर तो तपाई को खती आउने वालाशा हाम रहो 0.584 आउने वालाशा माइनस मा तर तपाई को क्याल्कुलेट थिद्धा खरी एत्ती व्यालू आई रखेगो शईना भने पनी तपाई ले यहां माथिको न्यूमेरेटर में एवडा व्यालू ड क्याल्कुलेशन गरनूँज होई न भने चोर बुद्धी लगायार सिधा यहां को क्याल्कुलेटर को एंसर शारे दिनुछ अब इस्तो तरीकाता मोईले शिखावनों मोदे नती व्याल्कुलेशन बिगारनूँज अने बिगारी शाके बचि माक्स आयना बनूँज अने केसे श्टडी को लागी पंद्र चा 20 तो माक्स पाउन शक्मान चा यहां मले शूर बुद्धी बड़ कायम गर्चू शाथियो अब यह तरीकाली क्याल्कुलेशन गरने वन्नी कुरो तर्मारला कर्शतो लागियो एदी रामरो लागेगुछ आवने प्रतिक्रिया अजले मोब दाउने जन्जू, एस्ता नमस्टे.